तो कैसे हैं दोस्तों आप सब? और आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ टाटा पंच चार वेरिएंट्स में आएगी pure adventure accomplished and creative और ये टॉप वेरिएंट क्रिएटिव का ही फ्रंट लुक आप लोग देख रहे हैं। फ्रंट में ऐसी कुछ ग्रिल देखने को मिलती है टाटा की ब्लैक एंड क्रोम फिनिश में। एलईडी डीआरएस देखने को मिलते हैं विद टर्न इंडिकेटर बल्ब साथ ही में प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिलते हैं, गाड़ी में फॉगलैम्प भी देखने को मिल जाते हैं। नीचे की तरफ़ रेडिएटर ग्रिल देखने को मिलता है और ये गाड़ी का साइड से लुक काफ़ी अच्छा लुक आता है गाड़ी का। एक प्रॉपर एसयूवी फील है। रेन सेंसिंग वाइपर्स और ऑटोमेटिक हेडलैम्प का फीचर आप लोगों को टॉप मॉडल्स में देखने को मिल जाएगा टाटा पंच में। 3.8 मीटर की लेंथ मिलेगी और 1.6 मीटर की हाइट। 16 इंच के इसमें एलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे। ऊपर रूफ में रूफ रेल्स देखने को मिल जाएँगे और ये ड्यूल टोन आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है। पीछे आप लोगों को टॉप मॉडल में एलईडी टेल लैम्प देखने को मिल जाएँगी। सेफ्टी के अंदर ड्यूल एयरबैग्स, एबीएस, ईबीडी ये सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे और ये है इसका एडवेंचर परसोना वाला कलर। इसका भी आप लोग कंप्लीट लुक देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। रियर विंडशील्ड में रियर वाइपर, डिफॉगर, वॉशर देखने को मिलता है, पंच की बैजिंग मिलती है। बम्पर में आप लोगों को रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं रिफ्लेक्टर के साथ। 37 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिलती है टाटा पंच में। और लुक वाइज देख सकते हैं गाड़ी का कंप्लीट लुक आप लोग। कलर ऑप्शंस की बात करें तो white, orange, grey, bronze, red, tropical mist और ब्लू आप लोग ये कलर देख रहे हैं। इतने ही कलर आएँगे, सेवन कलर ऑप्शंस। डोर जो है आप लोगों को गाड़ी के 90 डिग्री में ही ओपन होंगे डोर, जैसे कि टाटा अल्ट्रोज में देखे थे। तो ये आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ओपन होंगे डोर, काफी वाइड ओपन होते हैं 90 डिग्री में। तो गाड़ी में अंदर जाने में, बाहर आने में किसी भी तरह की परेशानी नहीं होगी। ड्यूअल टोन फिनिश आता है, यहाँ व्हाइट आप लोगों को प्लास्टिक क्वालिटी देखने को मिलती है। पावर विंडो की कंट्रोल, बॉटल होल्डर, स्पीकर और ऐसी कुछ दिखती है गाड़ी के पीछे की सीट। टॉप मॉडल में आप लोगों को हाइट एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिल जाएँगे। लेगरूम की बात करें, सेगमेंट के हिसाब से लेगरूम काफी अच्छा देखने को मिलता है। दो एडल्ट और एक बच्चे कंफर्टेबली बैठ सकते हैं गाड़ी में। आर्मरेस्ट भी देखने को मिल जाता है गाड़ी में। और यहाँ पे सीट बेल्ट देख सकते हैं आप लोग, सीट बेल्ट के पॉइंट्स। और ऐसा कुछ दिखता है फ्रंट का डैशबोर्ड टाटा पंच के क्रिएटिव मॉडल का, पीछे की सीट से। सीट्स के पीछे पॉकेट्स देखने को मिल जाती है और फैब्रिक अपहोल्स्ट्री में सीट्स देखने को मिलती है। ऊपर यहाँ पे ग्रैब हैंडल देखने को मिलता है विद कोट हुक। ये पार्सल ट्रे देखने को मिल जाती है साथ ही में गाड़ी में। टॉप मॉडल में चार स्पीकर और दो ट्विटर्स आएँगे और काफी अच्छी बिल्ड क्वालिटी जैसे कि टाटा की कार्स की रहती है। और आइए गाड़ी के ड्राइवर साइड गेट का लुक खोल के देख लेते हैं। ड्राइवर साइड डोर में कीलेस गो देखने को मिलता है। यहाँ पे भी आप लोगों को ब्लैक एंड व्हाइट फिनिश देखने को मिलती है डोर में। ये नीचे बॉटल होल्डर की जगह देखने को मिलती है, स्पीकर। यहाँ पे पेडल्स देखने को मिलते हैं प्रॉपर डेड पेडल के साथ, एएमटी मॉडल है तो। फ्रंट की आप लोगों को ड्राइवर साइड की सीट हाइट एडजस्टेबल देखने को मिलती है मैनुअली।
और यहाँ पर इसमें नीचे की तरफ़ देखने को मिलता है इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन। लेफ़्ट साइड में आप लोगों को यहाँ पे डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है। राइट साइड में आप लोगों को एनालॉग स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में। क्रूज कंट्रोल देखने को मिल जाता है टॉप मॉडल में और साथ ही में इंफोटेनमेंट के कंट्रोल भी आप लोगों को स्टेयरिंग व्हील पे ही देखने को मिल जाते हैं। लेदर रैप स्टेयरिंग व्हील देखने को मिलता है and gear knob creative model में यहाँ पे फॉगलम की कंट्रोल है, इको एंड सिटी मोड आएगा। आउटसाइड ओआरवीएम की जो साइज़ है वो भी काफ़ी अच्छी है और जो डैशबोर्ड में मटेरियल का यूज़ किया गया है सेगमेंट के हिसाब से वो काफ़ी ठीक है, जो प्लास्टिक की क्वालिटी यूज़ करी गई है। यहाँ पे इसमें सेवन इंच का floating touch screen infotainment system आएगा हार्मन की तरफ़ से, जो कि एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले ये सारे फीचर सपोर्ट करेगा ब्लूटूथ एंड आयरा आप लोगों को कनेक्टेड कार फीचर्स देगी इसमें। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी देखने को मिल जाएगा विथ हीटर और ऐसी कुछ कीज देखने को मिलेगी लॉक अनलॉक बूट ओपन कर सकते हैं और फॉलो मी हेडलैम्प का फीचर नीचे की तरफ़ यहाँ पे 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट देखने को मिलेगा और यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाएगा और यह है फाइव स्पीड का AMT gear box five speed manual का भी ऑप्शन है। यहाँ पे भी 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट देखने को मिलेगा, हैंड ब्रेक, दो कप होल्डर। ग्लव बॉक्स की बात करें तो ग्लव बॉक्स काफ़ी अच्छा स्टोरेज स्पेस देखने को मिलता है ग्लव बॉक्स के अंदर। लाइट और कूल देखने को मिलता है सबसे बड़ी बात। पैसेंजर साइड सनशेड में वैनिटी मिरर और ड्राइवर साइड सनशेड में टिकट होल्डर देखने को मिलता है। और ये जो फ्रंट की रीडिंग लैंप है, ये काफ़ी छोटी देखने को मिलती है। Auto dimming rear view mirror आप लोगों को मैन्युअली एडजस्ट करना पड़ेगा डे और नाइट के हिसाब से। और आइए अब गाड़ी का बोनट ओपन कर लेता हूँ और गाड़ी का इंजन दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को। और यहाँ से कुछ इस तरीके से इस लीवर से हाइट एडजस्ट कर सकते हैं आप लोग ड्राइवर साइड सीट की। केवल एक ही पेट्रोल इंजन के साथ आएगी टाटा पंच। और चलिए अब गाड़ी का बोनट ओपन कर लेते हैं। तो इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन, जो कि जनरेट करेगा 84 bhp and 113 Nm of torque. और इसका आप लोग कंप्लीट लुक देख सकते हैं। फाइव स्पीड मैनुअल और फाइव स्पीड एएमटी के साथ आएगा ये। ऊपर यहाँ बोनट में पैडिंग देखने को मिलती है, जिससे केबिन में साउंड कम जाए, क्योंकि थ्री सिलेंडर इंजन है तो नॉर्मल पेट्रोल इंजन से आवाज़ ज़्यादा रहेगी इसकी थोड़ी। और चलिए अब गाड़ी का बूट स्पेस दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो बूट स्पेस की बात करें, रियर सीट को आप लोग फोल्ड भी कर सकते हैं। 366 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिलता है गाड़ी में। और इसको उठाएँगे तो इसके नीचे स्पेयर व्हील जो देखने को मिलेगा वो आप लोगों को एक साइज़ छोटा देखने को मिलेगा 15 इंच का। पार्सल ट्रे देखने को मिलेगी गाड़ी में। और यहाँ से कुछ इस तरीके से बूट को क्लोज कर सकते हैं आप लोग। तो दोस्तों, आप लोगों को कैसा लगा मेरा टाटा पंच का ये वीडियो मुझे कमेंट्स में बताइए। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और Bell icon को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आप लोग और ऐसी वीडियो देख सकें। तो दोस्तों, इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।